दोस्तों जब भी कोई लड़की दुलन बनने वारी होती है तो मेकप टिप्स उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं ताकि वो अपने स्पेशल डे पर अच्छी दिखाए दी लेकिन जब शारी मौनसून के मौसम में होती है तो ब्राइड अकसर बहुत ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि मौनसून के मौसम में उमस, गर्मी, बारिश ये सारी चीज़े काफी ज़्यादा होती है आईए जानते हैं आज कुछ ऐसे आसान से तरीके जो मौनसून में दुलहन बनने वारी लड़कियों के लिए बेस्ट है मेकप लगाने से पहले तुचा को मेकप के लिए तयार करना बहुत जरूरी है मेकप के लिए तुचा को तयार करने के लिए मौस्चिराइजर का प्रियोग ज्यादा से ज्यादा करिए अपने तुचा को अच्छे तरीके से साफ करे और उस पर गंदगी जमा मत होने दीजे स्क्रबिंग करें, यह सारी चीजे आपकी तुचा से गंदगी को साफ करेंगी और अगर आपकी तुचा बहुत oily है तो उसे भी control करने में मदद करेंगी टिप नमबर टू है होटो का मेकप ब्राइडर को आँखों का या फिर होटो का मेकप काफी अच्छे तरीके से करना चाहिए होटो का मेकप करने के लिए सबसे पहले लिपस्टिक लगाने से पहले अपने लिपस पर कंसीलर लगाए और उसको अच्छे तरीके से फैला लें और उसके बाद ही आप लिपस्टिक लगाएं ऐसा करने से कलर काफी अच्छा आता है और लिपस्टिक भी लॉग लास्टिक हो जाती है टिप नंबर थरी है आँखो का मेकप आँखो का मेकप बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप मौनसून के मौसम में ब्राइड बनने वाली है तो आप waterproof makeup का इस्तेमाल करें waterproof eyeliner, waterproof kajar और muskara यह market में easily available है आप इन्हें का इस्तेमाल करें तो दोस्तों यह है आसान से तरीके मौसून के मौसम में ब्राइड याने के दुलहन बनने वाली लड़कियों के लिए अपने makeup को लंबे सामय तक टिका रहने देने के लिए इन्हें ट्राइड जरूर करें मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए